आज हम बात करने वाले हैं बजट गेमर्स की जो लोग लो प्राइस पे हाई-end PC बिल्ड दरना चाहते हैं जो लोग कम प्राइस पे अच्छी परफॉर्मेंस चाहते हैं बहतरीन परफॉर्मेंस चाहते हैं और कोई कौन नहीं चाहता है यह चीज़ हर किसी के पास जो है वो द इंटल की नहीं जनरेशन आने वाली है एंड तो मैं उसका वेट करना चाहिए नहीं करना चाहिए देखो साफ सी बात है कि इंटल की नहीं जनरेशन आने वाली है जिसके अंदर हर CPU के अंदर hyperthreading होगी तुम्हें 10 core तक के CPU देखने को मिलेंगे ठीक है मैं तुम्हें यह बत पाइद है अभी देखो फिलाल के लिए तो जो लीक निकल के आ रहे हैं जो कि बहुत सॉलेट लीक है और मैं भी का विडिया में वेले से बोलता हुआ रहा हूं कि इस एप्रेल के मंत्क में जो है वो इंटल अपनी 10th generation launch करेगा जो की 14 nanometer पर ही बेज जोगी 14 nanometer प्लस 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 ही इंटल उस करेगा सॉकेट जरूर चेंज होगा सॉकेट होगा Z490 आप उसमें अपना पुरानी जनरेशन का CPU नहीं लगा सकते लाइक 9900 के 8700 के नया motherboard लेना पड़ेगा आपको अगर आप अपग्रेड भी कर रहे हो तो तो यह जो Z490 टी सॉकेट होगा यह होगा LGA 1200 बेस दरबावर जो की एक professional overclocker and German reviewer है डरबावर ने इवन tease भी गर दिया अपने instagram पे LGA 1200 जो कि तुम देख भी सकते हो तो मतलब इस चीज़ डेफिनिटल आने वाली है और लीक्स के अनुसार जो है वो अगले हफते के आसपा जो है वो reviewers को के review samples दे मिलने शुरू हो जाएंगे और April 30 को इसकी launch rate बताई जा रही है यह April 30 को आपको YouTube channels पे benchmarks, reviews और सब कुछ देवे देखने को मिल जाएगा. Now, अभी जो है वो fail रहा है कोई एक virus जिसका की नाम नहीं ले सकते हैं बट उस virus के चक्कर में हो सकता है यह launch delay हो जाए लेकिन फिलहाल के लिए इन marketing slides के अनुसार आपको जो है वो 30 अपरेल को यह सब देखने को मिलेगा. Now, इसमें फाइदे वाली चीज़ क्या है budget की emmers के लिए इसमें कहां पर फाइदा निकल के आता है budget की emmers के लिए फाइदा निकल के आता है i3 और i5 लाइन अप में अभी current market में जो budget CPU है i3 में वो है 9100F जो की अच्छा CPU है लेकर उसकी जगापे तुम Ryzen 5 1600 ले सकते हो. क्यों ले सकते हैं क्यों कि ज़्यादा cores मिलते हैं hyper threading देखने को मिलती है i3 9100 के अंदर तुम्हें 4 core और 4 threads देखने को मिलती है लेकिन अब जो i3 आएगा उसके अंदर तुम्हें 4 core और 8 threads देखने को मिलेगा तुम्हें hyper threading देखने को मिलीगी जो कि तुम्हें नहीं मिलती थी अब जो i5 आएगा जो अभी तुम्हारा i5 चल रहा है वो है सबसे अच्छा बजट सीरीज का i5 अगर तुम चीजिए तुम 9400F लोगे जो कि सस्ता है अच्छा है अफोडेबल है और अच्छा CPU लेकिन उसकी जगवा पर हमेशा मैं या तो तुम्हें Ryzen 5 3500 या फिर Ryzen 5 2600 रि लेकिन अब जो i5 आएगा उसके अंदर तुम्हें देखने को मिलेगा 6 और 12 जैसे कि तुम्हें Ryzen में देखने को मिलता है तो एक तरीके से इससे क्या अफेक्ट होगा जो Intel users होगा उनको budget के अंदर hyperthreading देखने को मिलेगी इसलिए मैं 9400F किसी को सजेस्ट नहीं करता है मैं होगे आप कोई latest games चलाओ उसके अंदर जो benchmarks के अंदर तुम्हें easily the difference देखने को मिल जाएगा कि भले ही Intel में तुम्हें average fps ज्यादा मिल रहे है लेकिन जो frame time consistency है कि आपके frame times कितने consistent है कितना smooth आपका gameplay है वो आपको Ryzen में देखने को मिलेगा because क्योंकि उसके अंदर multiple threads थे Intel में नहीं थे लेकिन अब Intel में भी वो चीज़ आ रही है अगर तुम i5-10400F लोगे जो कि 9400F को replace करेगा तो तुम्हें काफी अच्छी performance देखने को मिलेगी अगर तुम i3-9100F की जोगा पर तुम लोगे तुम i3-9100 की जोगा पर तुम लोगे i3-10100 या फिर 10100F अगर वो आता है तो तुमको और अच्छी better value दे जो है वो देखने को मिलेगी इससे जो है वो और कैसे फायदा होगा इससे और फायदा यह होगा कि क्योंकि Intel ये लेकर आएगा तो अब of course AMD को भी अपने कोई move चलना पड़ेगा और AMD क्या करेगा AMD price down करेगा और price down यानि कि तुमारे पुर तुमारे पास multiple options होंगे या तो तुम i5 10th generation का ले सकते हो 6 core 12 threads वाला या फिर तुम ले सकते हो पुरानी generation का Ryzen 7 8 core 16 threads वाला तुमारे पास multiple options होंगे कि तुम जो है वो अपने next PC में क्या use करना चाहते हो Intel अगर तुमने ले लिया तुम of course upgrade बात जो हो छोड़ दोगे लेकिन अगर तुमें MD लेते हो तुम still एक upgrade बात पर रहोगे तो depend करता है अगर तुमें all out जाना है तुमें पूरा जितना money है पूरा spend करके एक ही बारी में खतम करना है हर चीज़ तुम i9 ले सकते हो जो कि 10 core 20 threads के साथ आएगा 5.3 GHz की boost लोगोगी लेकिन वो जो 5.3 GHz है उसको achieve क करने के लिए तुम्हें क्या क्या करना पड़ेगा वो तुम ही जानो plus 9900 के जो इनका अभी current है उसी को cool करने के लिए अगर तुम उसको 5 GHz all core पर चलाते हो तुम्हें 360 mm का radiator must use करना पड़ता है लेकिन अब जब तुम 10th generation में 10 core के CPU को cool करोगे तुम्हें कितने mm का radiator यूज क इंटल की जो TDP होती है वो most cases में या फिर 99% cases में base clock के basis पर होती है कि base clock पर 125 लेगा लेकिन boost clock पर कितना consume करेगा multi core enhancement on करने के बाद वो कोई नहीं जानता तो तुम अगर जब मुकश्मीर रहते हो और बरफ पड़ती है तुम्हारे वाँपर दैन मैं recommend करूँ कि तुम i9 लो 10 but still prices कम होंगे competition बढ़ेगा तुम्हारे पुराने जनरेशन के CPUs के मदद से जो है वो low होंगे prices low होंगी और budget gamers जो है उनका फायता होगा उमीद है तुम्हों वीडियो पसंद आएगा अगर आए तो प्लीज है और वीडियो को like, share and subscribe करने ना भूले दिन्ने माद बाबाए ट करेइस